जब रैप्टर लेक रिफ्रेश के नए नए सीपीयूज लॉन्च हुए थे इंटेल 14 जनरेशन डेस्कटॉप पे लॉन्च हुई थी तो हमने i5 14 generation का वीडियो बनाया था, फिर i9 का वीडियो बनाया था, और मेरे को कमेंट सेक्शन से पता चला कि भैया आप i7 भूल चुके हो। मैंने कहा हाँ यार, दूसरी वीडियोस के चक्कर में कुछ चीजें मैं भूल जाता हूँ।
अच्छा।
तो finally i7 14700K की पीसी बिल्ड ले आए हम, और i7 14700K के साथ हमने सुपर सीरीज का ग्राफिक कार्ड यूज करा है, जिसका चैनल पे वीडियो नहीं आया था। RTX 4080 Super इस वीडियो में हम यूज कर रहे हैं। एंड भाई ये पीसी की जो Performance है, ऑब्वियसली पीसी महंगा भी है, पहले ही बता देता हूँ, हमने इसके अंदर ना बड़े ओवरकिल कंपोनेंट लगाए हैं, कुछ कंपोनेंट जो मेरे पास पड़े थे, लेकिन मैं आपको कुछ ना कुछ ऑल्टरनेटिव बता दूंगा कि आप सस्ते में कैसे कर सकते हो। इस पीसी बिल्ड की जो Pricing है वो अप्रॉक्सीमेटली 2.7 2.8 लाख के आसपास है, लेकिन यही सेम पीसी बिल्ड आप 2.4 तक भी बना सकते हो सेम स्पेसिफिकेशन के साथ। वो कैसे होगा उसके लिए तो पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी। एंड सबसे पहले स्टार्ट कर लेते हैं भाई सीपीयू से, जो हमने इसके अंदर यूज करा है Intel Core i7 14700K processor है, जो हमारा 20 कोर्स 28 थ्रेड्स का प्रोसेसर है, जहां पे हमारे को 8 पी कोर्स मिलते हैं एंड 12 ई कोर्स मिलते हैं। मैक्सिमम टर्बो फ्रीक्वेंसी इस प्रोसेसर की 5.6 गीगाहर्ट्ज तक की है। Performance का लेवल देख रहे हो भाई साहब। <laughs> और यहाँ पे सीपीयू को अगर लास्ट जनरेशन के 13700K से कंपेयर करते हैं ना, तो यहाँ पे हमारे को चार तो पी कोर एक्स्ट्रा मिल जाते हैं, plus six percent higher turbo boost frequency मिलती है। लाइक लास्ट जनरेशन 5.3 गीगाहर्ट्ज थी, अब 5.6 गीगाहर्ट्ज है। एंड L3 cash भी इस प्रोसेसर में हमारे को ज्यादा मिलता है। जैसे कि i5 और i9 वाली वीडियो में आपने देखा था कि 13600K और 14600K में एंड 13900K एंड 4900K में इतना डिफरेंस नहीं था, लेकिन यहाँ पे जिसके अंदर डिफरेंस था वो ये वाला प्रोसेसर है 14700K के अंदर भाई जंप है, और वो Performance में दिखता भी है। जैसे मैं सिनेमैच R23 compare करके देख रहा था, मल्टी कोर में आप देख सकते हो अच्छा खासा डिफरेंस है, 27,000 के आसपास स्कोर मिलता है 13700K के अंदर, यहाँ पे 34,000 प्लस जा रहा है। लेकिन जो सिंगल कोर Performance है वो हमारे को लगभग सेम मिलती है। सिंगल कोर वाले टास्क में जैसे कि गेमिंग के अंदर इतना बड़ा डिफरेंस नहीं मिलेगा, लेकिन मल्टी कोर में भैया आपको डिफरेंस महसूस होगा, क्योंकि अच्छा खासा जंप है भाई साहब। और भाई ये जो रैप्टर लेक रिफ्रेश वाले सीपीयूज है ना, इसके अंदर आपको कुछ चीजें एक्स्ट्रा मिलती है, जैसे वाईफाई 7 का सपोर्ट मिलता है, थंडरबोल्ट 5 का सपोर्ट मिलता है, लेकिन इन दोनों का सपोर्ट के लिए वो वाला Motherboard भी आपको लगाना पड़ेगा। प्रोसेसर कैपेबल है, मतलब आपका फ्यूचर प्रूफ है। एंड यहाँ पे बेस्ट पार्ट इंटेल ने भाई क्या रखा है भाई, DDR4 और DDR5 memory support अभी भी है इसके ऊपर। तो अगर आपके पास पुराना Motherboard है, पूरा पीसी बिल्ड आपने कर रखा है, जस्ट प्रोसेसर अभी आप अपग्रेड करना चाहते हो, बजट नहीं है, फ्यूचर में Motherboard और रैम के ऊपर खर्चा करोगे, तो आप फोर्टीन जनरेशन सीपीयू अपने ओल्ड Motherboard में लगा सकते हो, because LGA 1700 socket को ये सपोर्ट करता है, तो Motherboard भी नहीं चेंज करना। इवन रैम भी DDR4 अगर आपके पास हुई तब भी ये प्रोसेसर आप अपग्रेड कर सकते हो। लेकिन मेरा मानना ये है कि अगर आपको ऑप्टिमम Performance चाहिए, मतलब तगड़े लेवल की Performance चाहिए, तो DDR5 RAM वाला Motherboard और DDR5 RAM ही आप यूज करो। समझ रहे हो ना, मतलब आप इतना पैसा खर्चा उसके बाद ज्यादा नहीं सोचना। एंड जैसे कि हमारा के सीरीज का प्रोसेसर है तो ओवरक्लॉक आप इसको कर सकते हो। एंड इंटेल की तरफ से आपको एआई असिस्ट मिल जाएगा, जिसमें एआई के थ्रू ओवरक्लॉकिंग होगी, आपकी मैनुअली करने की कोई जरूरत नहीं है। लोग अपने Motherboard फूक दे रहे हैं, कोई अपना प्रोसेसर खराब कर दे रहा है, यहाँ पे एआई का मामला यूज हो रहा है, जिसकी वजह से आपकी ओवरक्लॉकिंग सेफ रहेगी। और अब बात कर लेते हैं Components के बारे में एंड उनकी Pricing के बारे में। सबसे पहले जो हमारा प्रोसेसर है ये आपको आज की रेट में 39,000 के आसपास मिल जाएगा। Then बात करते हैं रैम के बारे में, यहाँ पे हम यूज कर रहे हैं कॉर्सेर की तरफ से डोमिनेटर टाइटेनियम फर्स्ट एडिशन वाली रैम, और ये हमारी बाइनरी रैम है 24 फोर जीबी की दो स्टिक यूज कर रखी है। फोर्टी एट जीबी रैम हम इसके अंदर यूज कर रहे हैं, जिसकी Pricing थर्टी थाउजेंड के आसपास हमारे को पड़ती है। लेकिन अभी ये वाली ना इंडिया में अवेलेबल नहीं है, थर्टी टू जीबी रैम वाली अवेलेबल है। एमडी कंप्यूटर में चेक करा था, ट्वेंटी वन थाउजेंड के आसपास है। और भाई फोर्टी एट जीबी ओवर किल है। हमने तो ज्यादा इसलिए लगा दी कि चलो हमारे को प्रोसेसर और जीपीयू में कहीं भी रैम की वजह से Performance में दिक्कत ना आए तो लगा दी, लेकिन आप चाहो तो सिक्सटीन थर्टी टू के लिए जा सकते हो, बाद में अपने आप अपग्रेड कराने करा लेना, इतने पैसे लगाने की इनिशियली जरूरत नहीं है। <laughs> एंड यहाँ पे जो Motherboard हम यूज कर रहे हैं वो है एसूस की तरफ से ROG B seven sixty F gaming WiFi वाला Motherboard है, जो आपको ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास पड़ जाएगा। Motherboard के अंदर मेरे पास यही वाला था, वरना ऐसी पीसी बिल्ड के साथ आप जेड सीरीज का Motherboard यूज कर सकते हो, लाइक जेड सेवन नाइनटी सीरीज का Motherboard आप यूज कर लो। एंड इसी प्राइस पॉइंट पे जेड सेवन नाइनटी और ब्रांड्स में भी मिल जाते हैं। मेरे पास ये वाला था तो मैंने ये वाला यूज कर दिया। एंड Motherboard भाई ये भी अच्छा खासा है, इसके अंदर हमारे को WiFi six E and Bluetooth version five point three का सपोर्ट मिलता है। एंड अगर पोर्ट्स की बात करते हो तो आप पीछे देख सकते हो सारे इंपॉर्टेंट और अच्छे खासे नंबर ऑफ पोर्ट्स हमारे को मिल जाते हैं इसके अंदर। और भाई हमारे दिल से सबसे ज्यादा जुड़ा हुआ कंपोनेंट हमारा ग्राफिक्स कार्ड जो है हमारा Zotac की तरफ से RTX 4080 Super Trinity Black Edition, जो हमारा सिक्सटीन जीबी वीरैम वाला ग्राफिक्स कार्ड है। एंड इसके अंदर हमारे को टेन थाउजेंड टू फोर्टी कूडा कोर्स मिलते हैं, थ्री ट्वेंटी टेंसर कोर्स हमारे को मिलते हैं जो एआई टास्क में काम आते हैं, एंड एटी आरटी कोर्स यहाँ पे हमारे को मिल जाएंगे। रे ट्रेसिंग में कैसी Performance देगा वो आपको बताएंगे। रे ट्रेसिंग की Performance गेम डेवलपमेंट में भी काम आती है, इवन गेमिंग में भी काम आती है। तो एनवीडिया के जीपीयूज इस चीज में बहुत बढ़िया काम करते हैं, मतलब प्रोडक्टिव टास्क में भी और गेमिंग में भी। थोड़े महंगे भी होते हैं ऑब्वियसली। एंड अगर 4080 Super को 4080 से कंपेयर करते हैं तो आप देख सकते हो भाई यहाँ पे कूड़ा कोर्स में डिफरेंस है, वीरैम हमारे को सेम मिलती है, बूस्ट क्लॉक स्पीड में डिफरेंस है, मेमोरी बैंडविड्थ में भी डिफरेंस आ चुका है, इवन आरटी कोर्स भी ज्यादा है एंड टेंसर कोर्स भी ज्यादा है। तो एक ओवरऑल अच्छा अपग्रेड आपको यहाँ पे मिलेगा। लेकिन फिर वही बात है, Pricing भी तगड़ी मिलती है, वन लाख एट थाउजेंड के आसपास का जीपीयू आज की डेट में। एंड फाउंडर्स एडिशन भी है जो जल्दी से मिलता नहीं है, वन लाख फाइव थाउजेंड से तो भाई साहब स्टार्टिंग है। तो मतलब ये बिल्कुल बेस वाला ही मॉडल है, इससे फिर महंगे वाले मिल जाएंगे आपको, मतलब ये बिल्कुल बेस्ट कॉस्ट वाला हिसाब किताब है आज की डेट के हिसाब से जब मैं वीडियो बना रहा हूँ। बाकी आगे पीछे Pricing चेंज होती रहती है, लिंक मैं सबके डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। एंड उसके बाद आती है हमारी स्टोरेज जो हमने यूज करी है किंगस्टन की तरफ से टू टीबी की एनवीएमई जेन फोर SSD, जिसकी रीड एंड राइट स्पीड आप अपने सामने देख सकते हो। जेन फोर वाली तगड़ी रीड एंड राइट स्पीड है। एंड इस SSD की Pricing हमारे को सिक्सटीन थाउजेंड के आसपास पड़ जाएगी आज की डेट में। और यहाँ पे हमने टू टीबी यूज करी है, आप चाहो तो one TB, five one two GB, H D D का कॉम्बिनेशन भी लगा सकते हो, मतलब यहाँ पे भी आप पैसे बचा सकते हो। हमने स्टोरेज में थोड़ा ज्यादा हिसाब किताब कर दिया, हमारे पास था तो लगा दिया, बाकी आप अपनी पॉकेट देख लो। एंड then आता है हमारा कूलर। और भाई तगड़ा सीपीयू अगर आप यूज करते हो ना तो कूलर अच्छा चाहिए। यहाँ पे हमने एमएसआई की तरफ से कोर लिक्विड के थ्री सिक्सटी यूज करा है, जो हमारा थ्री सिक्सटी एम एम वाला AIO है। और इस प्रोसेसर के हिसाब से मैं कहूंगा आप थ्री सिक्सटी एम एम वाला मिनिमम कूलर यूज करो, क्योंकि अच्छा खासा पावरफुल सीपीयू है, अच्छा खासा टेम्परेचर ये लेके जाएगा, तो लेकिन कूलर अच्छा होगा तो एकदम ठंडक वाला माहौल हो जाएगा। और ये जो के थ्री सिक्सटी है ना, काफी पुराना मॉडल है, अब तो काफी नए नए मॉडल एमएसआई की तरफ से आ चुके हैं और किसी ब्रांड में भी आप जा सकते हो, मतलब जैसा आपका बजट हो आप उसके हिसाब से लगा सकते हो। वैसे इस AIO की Pricing फिफ्टीन थाउजेंड के आसपास चल रही है। एंड उससे अगला कंपोनेंट जिसमें आप मुझे ना भाई साहब गाली दोगे कि इसकी क्या ज़रूरत थी। यहाँ पे हमने पावर सप्लाई यूज़ करी है ना, वो है कॉर्सेर की तरफ़ से H X fifteen hundred I fully modular वाली पावर सप्लाई है और ये modular semi modular fully modular वाला जो सीन है ना, इस पे एक डेडिकेटेड वीडियो बना रखी है, वो जाके देख सकते हो, मैं लिंक दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में। एंड ये फिफ्टीन हंड्रेड वॉट की पावर सप्लाई है जो हमारी एटी प्लस प्लेटिनम सर्टिफिकेशन के साथ आती है। सर्टिफिकेशन के बारे में भी मैंने उस वीडियो में समझा रखा है। एंड मेरे पास ये वाली पावर सप्लाई पड़ी थी तो मैंने यूज़ कर दी। वैसे इस पीसी बिल्ड के अंदर आप वन थाउज़ेंड वॉट भी लगा सकते हो, लेकिन जो कोर मोटिव है इस पावर सप्लाई को लगाने का, वो ये बताने का है, अगर आप एक प्रीमियम पीसी बिल्ड कर रहे हो, फॉर एग्जांपल I nine के साथ कर रहे हो, फोर्टी नाइनटी वगैरह आप यूज़ कर रहे हो, तब ये पावर सप्लाई आप लगाओ, क्योंकि 80 प्लस प्लेटिनम के साथ ही आती है ना, आपकी सेफ्टी बहुत रहेगी आपके सिस्टम की, प्लस प्रीमियम मामला है और इस पावर सप्लाई की Pricing भी बहुत प्रीमियम है, थर्टी सिक्स थाउज़ेंड के आसपास की पावर सप्लाई है। I know इस पीसी बिल्ड में ज़रूरत नहीं थी, बट यस मेरे पास कॉर्सेर वालों ने भेजी थी तो मैंने लगा दी। एंड यस अगला हमारा जो तगड़ा कंपोनेंट आता है वो आती है हमारी Cabinet, जो है कॉर्सेर की तरफ़ से I Q five thousand X R G B, ये हमारे को सिक्सटीन सेवनटीन थाउज़ेंड के आसपास पड़ जाएगी। फ्रंट में हमारे को तीन आरजीबी फ़ैन मिल जाते हैं जो आप कस्टमाइज कर सकते हो। एंड इस Cabinet के अंदर हमारे को तीन डस्ट फिल्टर मिलते हैं, एक टॉप पे है, एक सामने है और एक हमारे को बॉटम में मिल जाता है। और केबल मैनेजमेंट के लिए अंधी स्पेसिंग के साथ ये Cabinet आती है, मतलब अच्छी केबल मैनेजमेंट आप इस पे कर सकते हो। और ये प्रीमियम Cabinet है, मतलब आप लुक देखो इसके अंदर, ऑल व्हाइट पीसी बिल्ड होता तो और तगड़ा लगता, लेकिन जो Components मुझे चाहिए थे ना, जैसे फोर्टी एटी सुपर चाहिए था, इवन रैम मेरे को ज्यादा चाहिए थी, तो व्हाइट Components ना अरेंज नहीं हो पा रहे थे, तो मैंने इस तरीके की पीसी बिल्ड कर दी आपको मेनली Performance वगैरह और पीसी बिल्ड दिखाने के लिए। लेकिन अगर आप इस लेवल की पीसी बिल्ड व्हाइट Cabinet में व्हाइट कंपोनेंट के साथ करोगे, ओए होए क्या मजा आएगा भाई साहब देखने में। तो अगर आपका बजट है तो इस टाइप की आप Cabinet ले सकते हो, वरना सस्ती Cabinet में भी आपका काम चल जाएगा, लाइक आठ हजार, नौ हजार, दस हजार में दुनिया भर के कैबिनेट्स है। तो आप समझ रहे हो ना कैसे Pricing कम हो सकती है। तो मैंने तगड़ा ही मामला लगा दिया इसके अंदर। अब जरा Performance की बात कर लेते हैं। सबसे पहले बेंचमार्क के नंबर, सिनेबेंच आर ट्वेंटी थ्री के स्कोर्स मैं आपको स्टार्टिंग में दिखाई चुका हूं, बाकी आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो। उसके बाद सिनेबेंच ट्वेंटी ट्वेंटी फोर निकाला मैंने, जीपीयू के स्कोर आप देखो भाई ट्वेंटी सेवन थाउजेंड के आसपास निकल गया है। Then CPU के स्कोर्स भी आपके सामने है। उसके बाद गीकबेंच सिक्स के multi core single core score आप देखो जो हमारा सीपीयू के लिए होते हैं। एंड ओपन सीएल का स्कोर निकाला मैंने गीकबेंच सिक्स का जो हमारा जीपीयू के लिए होता है, भाई ढाई लाख के आसपास स्कोर आया। तो समझ रहे हो फोर्टी एट्टी सुपर कितना तगड़ा ग्राफिक्स कार्ड है, ऑब्वियसली फोर के गेमिंग वाला ग्राफिक्स कार्ड है ये। एंड उसके बाद PC mark ten nine thousand plus number निकल गया है। थ्री डी मार्क टाइम स्पाई के नंबर आप देख सकते हो जो कि ताबड़तोड़ है। वीआर मार्क का बेंचमार्क भी हमने किया था, ट्वेंटी थाउजेंड प्लस स्कोर निकल गया है। इसमें लिखा है सुपर, यानी कि इस पीसी के ऊपर आप अच्छे खासे वीआर गेम्स खेल सकते हो। एंड फिर आगे हमारा ब्लेंडर का बेंचमार्क, थ्री डी मॉडलिंग वगैरह जज करने के लिए eighty five hundred plus, then cross mark का बेंचमार्क आप देख सकते हो। वीरे बेंचमार्क भी मैंने निकाला सबसे पहले सीपीयू का, बढ़िया थर्टी थ्री थाउजेंड प्लस score. उसके बाद जीपीयू का निकाला मैंने कूड़ा स्कोर फोर्टी सेवन हंड्रेड के आसपास। फिर मैंने निकाला आरटी का स्कोर जो मेरा रे ट्रेसिंग के लिए होता है सिक्सटी एट हंड्रेड प्लस। तो भाई ओवरऑल अगर कंक्लूड करता हूं इन नंबरों को, जिस प्राइस पॉइंट के पीसी बिल्ड है लाइक two point five lakh average के आसपास के पीसी बिल्ड मान सकते हो, तो इसके ऊपर आप कोई भी टास्क कर सकते हो। फोर के वीडियो एडिटिंग होगी, थ्री डी मॉडलिंग रेंडरिंग वाले टास्क हो गए क्योंकि जीपीयू तगड़ा है, रैम यहाँ पे हमारे को अच्छी मिलती है, तो नॉर्मल प्रोडक्टिव टास्क अच्छे हो जाएंगे, मल्टी वाला हो गया, म्यूजिक प्रोडक्शन आपको करना हो तो सीपीयू तगड़ा है, स्टूडेंट अगर आपको कोडिंग वोडिंग करनी है किसी भी लेवल की आप कर सकते हो। ओवरऑल इस पीसी बिल्ड के अंदर आप कोई भी टास्क किसी भी लेवल तक कर सकते हो। अब तुम में से बहुत लोगों के माइंड में सवाल आएगा भैया 4090 में भी आप यही चीज बोलते हो तो बंदा 4090 क्यों ले, ये क्यों ना ले? तो भाई इसके अंदर सिंपल सा आंसर यही है, जैसे हम प्रोडक्टिव टास्क करते हैं इसके अंदर सीपीयू की नीड होती है, जीपीयू की नीड होती है, तो आपके टास्क का लेवल कैसा है। फॉर एग्जांपल आप गेम डेवलपमेंट कर रहे हो, गेम डेवलपमेंट की कोई लिमिट तो नहीं है ना, तो कहीं पे आपको सिक्सटीन जीबी वी रैम वाला ग्राफिक्स कार्ड भी मोर देन इनफ है, कहीं पे ट्वेंटी फोर जीबी वाला भी कम पड़ सकता है। तो भाई वो आपके ऊपर डिपेंड करता है आपने किस टाइप के टास्क करने हैं, उसके हिसाब से आप अपनी पीसी बिल्ड करो। ये अपने प्राइस पॉइंट के हिसाब से एकदम जैंकी Performance देगी। और जब Performance की बात चल रही है तो जरा गेम टेस्ट पर नजर मार लेते हैं, जरा फोर के गेम टेस्ट करें हमने इसके अंदर, क्योंकि अच्छा कार्ड है, सिक्सटीन जीबी वी रैम वाला है, फोर्टीन फोर्टी पी तो मतलब किसी भी लेवल कर सकते हो। मैं फोर के करके दिखाता हूँ, फोर के से आपको अंदाजा हो जाएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वैलोरेंट से। ऑब्वियसली प्रीसेट हाई पे रखना है, बढ़िया बढ़िया प्रोसेसर हमने इसके अंदर लगा रखा है। एंड भाई 500 600 एफपीएस बात करने की जरूरत ही नहीं है, मतलब आई सेवन फोर्टीन सेवन हंड्रेड के अच्छा खासा पावरफुल प्रोसेसर है। एंड जो हमारा वैलोरेंट है वो सीपीयू इंटेंसिव गेम है, तो यहाँ पे कोई टेंशन होने नहीं वाली। Then second game C S two, और यहाँ पे हमने प्रीसेट को रखा है वेरी हाई पे, और बाकी रेजोल्यूशन तो आपको पता ही है फोर के में गेम टेस्ट हो रहे हैं सारे, एंड फोर के में one eighty, one ninety F P S। और ये गेम हमारा अब सीपीयू और जीपीयू दोनों पे इक्वली लोड डालता है। और आप देख सकते हो क्लॉक स्पीड्स या फिर जीपीयू की वॉटेज, जीपीयू की V RAM consumption and RAM consumption, उसके अलावा भाई टू हंड्रेड प्लस एफपीएस भी जा रहे हैं। सो फोर के में मतलब बढ़िया जबरदस्त गेम प्ले। उसके बाद हमारा दूर का रोना छठा पार्ट, यानी कि भैया फार क्राई सिक्स प्रीसेट को रखा है अल्ट्रा पे, और यहाँ पे कोई भी अपस्केलिंग हम यूज नहीं कर रहे हैं। अल्ट्रा प्रीसेट पे 100 120 प्लस एफपीएस फोर के में बढ़िया जबरदस्त Performance. उसके बाद जी टी ए फाइव यहाँ पे अल्ट्रा, यानी कि आप देख सकते हो ना एम एस डबल ए को हमने एक्स फोर रख रखा है, एफ एक्स डबल ए हमने ऑन रख रखा है। उसके बाद वेरी हाई अल्ट्रा एक्स फोर जो सबसे हाईएस्ट हो सकता था सारी हाईएस्ट सेटिंग हमने कर दी है। मैंने कहा भाई फोर्टी एटी सुपर है, ढंग से तो कंज्यूम हो कुछ, क्योंकि वो क्या होता है ना स्टटर होने लग जाता है, लैग होने लग जाता है अगर हमारे को नॉर्मल वेरी हाई सेटिंग पे खेलते हैं। तो यहाँ पे हमारे को 80 90 100 एवरेज एफपीएस मिल रहे हैं और हमारा जीपीयू बढ़िया पीक पे यूज हो रहा है, कोई स्टटर लैग नहीं मिल रहा। और याद रखना फोर के पे चल रहे हैं गेम, यहाँ पे कोई फोर्टीन फोर्टी पी या टेन एटी पी की बात नहीं हो रही। उसके बाद फोर्जा होराइजन फाइव प्रीसेट रखा है एक्सट्रीम पे, एंड फोर्जा होराइजन फाइव में डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन अब आ चुका है। एंड यहाँ पे फोर के में रॉ Performance one twenty one thirty FPS, frame generation लगाने के बाद वन फोर्टी एवरेज एफपीएस। मैं हमेशा बोलता हूँ जितने पावरफुल जीपीयूज होते हैं उसके अंदर हमारे को डीएलएसएस का ज्यादा फायदा दिखाई देता है। एंड अब टेस्ट करें आरडीआर टू फेवर क्वालिटी, यानी कि अल्ट्रा सेटिंग्स, यहाँ पे भी डीएलएसएस हमारे को मिलता है, बट फ्रेम जनरेशन नहीं, नॉर्मल डीएलएसएस। एंड यहाँ पे हमारे को 90 एफपीएस एवरेज मिल रहा है रॉ Performance में, and 100 plus on DLSS quality. भाई Performance जबरदस्त। फोर के में ट्रिपल ए टाइटल्स की बढ़िया गेमिंग यहाँ पे आप कर सकते हो। बाकी आगे देखते हैं, अगला गेम है हमारा साइबर पंक, अल्ट्रा प्रीसेट है, यहाँ पे फ्रेम जनरेशन मिलता है इसके अंदर। रे ट्रेसिंग अभी हमने ऑफ रखी है इनिशियली। एंड रॉ Performance में यस प्लेबल 50 प्लस एफपीएस, मतलब 45 50 के आसपास। और अगर हम फ्रेम जनरेशन लगाते हैं तो 80 90 एफपीएस फोर के, ध्यान रखना। फिर आता है असली पड़ाव भैया, अब रे ट्रेसिंग लगा लेते हैं, बाकी सारा कुछ यहाँ पे हमने सेम रखा है। और रे ट्रेसिंग लगाने के बाद रॉ Performance में 25 30 एफपीएस के आसपास मिल रहे हैं, जो कि मैं कहता हूं कि भाई मतलब मजबूरी वाले प्लेबल एफपीएस होते हैं। अब इतना तगड़ा जीपीयू है तो आप या तो सेटिंग्स कम कर लो या डीएलएसएस आप लगाओगे फ्रेम जनरेशन तो आराम से 70 80 एफपीएस मिल जाएंगे, तो मतलब प्लेबल है मामला। उसके बाद स्पाइडरमैन मुरली भैया, और यहाँ पे हमने रखा है फ्रेम जनरेशन क्वालिटी पे राइट साइड में रे ट्रेसिंग ऑफ रखी है एंड यहाँ पे Performance बढ़िया 130, 140, 150 FPS टोटल में आप देख सकते हो एवरेज दोनों में। एंड अगर आप सीपीयू का टेम्परेचर देखोगे तो भाई बहुत बढ़िया मेंटेन्ड है। AIO हमने जैसे कि यहाँ यूज कर रखा है तो मैं रिकमेंड करूंगा 360 mm के AIO के साथ कम से कम जाना है आई सेवन के साथ। और उसके बाद सेम वही वेरी हाई प्रीसेट रखा है, लेकिन इस बार रे ट्रेसिंग को हमने हाई पे कर दिया है और रे ट्रेसिंग को लगाने के बाद भी रॉ Performance में 70 80 FPS है। डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन लगाने के बाद 140 150 एवरेज एफपीएस है, बढ़िया Performance. उसके बाद हम टेस्ट कर रहे हैं हॉगवर्ट्स लेगेसी एंड यहाँ पे हमारे को डीएलएसएस फ्रेम जनरेशन मिलता है और इसके अंदर अल्ट्रा प्रीसेट रखा है। रे ट्रेसिंग भी इसके अंदर ना अल्ट्रा हो जाती है जब प्रीसेट में अल्ट्रा सेट करते हैं ना। और अल्ट्रा प्रीसेट पे यहाँ पे रॉ Performance में मतलब इतना मजा नहीं आया क्योंकि यार ऑब्वियस सी बात है 4K है, बट वहीं पे फ्रेम जनरेशन के भैया फायदे कहाँ मिलेंगे, यही तो मिलेंगे आराम से 80 90 एफपीएस, बढ़िया जबरदस्त। और लास्ट गेम हमारा लास्ट ऑफ अस, यहाँ पे प्रीसेट अल्ट्रा पे है, डीएलएसएस इसके अंदर भी मिलता है, सेम सिनेरियो रखा है दोनों के अंदर। और लास्ट ऑफ अस भाई आप देख सकते हो वी रैम बारह जीबी के आसपास वी रैम कंज्यूम हो रही है और यहाँ पे रैम जैसे कि हमने ज्यादा यूज करी है एटीन जीबी तक रैम कंज्यूम हो रही है। तो आप देख सकते हो ओवरऑल Performance क्या बढ़िया निकाल के दे रहा है। तो ओवरऑल अगर इस पीसी बिल्ड को कंक्लूड करते हैं तो 4K गेमिंग आप इस पे आराम से कर सकते हो, ट्रिपल ए टाइटल की। फ्यूचर में जी टी ए सिक्स आएगा आप वो भी आराम से खेल पाओगे। And call of duty Warzone का अगर आप वेट कर रहे थे तो कॉल ऑफ ड्यूटी वॉरजोन चला नहीं जिस दिन मैं गेम टेस्ट कर रहा था ना, तो वो मैंने नहीं किया। बाकी और दूसरे गेम्स आपने देख लिए, आपके क्या थॉट्स है मेरे को कमेंट करके जरूर बताना। तो भाई ये थी पूरी PC build i seven fourteen seven hundred K के साथ R T X forty eighty super की। एंड एक सवाल तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा भैया जी टी ए सिक्स आ रही है उसका बता देते जरा, यार आराम से चल जाएगी यार, इतना तगड़ा ग्राफिक कार्ड लगाया, इतना बढ़िया प्रोसेसर लगाया, G T A six ready PC build है ये हमारी। अगर आपका ये पीसी बिल्ड करने का मन है तो आप सारे कंपोनेंट डिस्क्रिप्शन में जाके चेकआउट कर सकते हो, या फिर ऑफलाइन ऑनलाइन जहां से आपका बिल्ड करवाने का मन बने वो करवा लेना। एंड आपको कैसा लगा पीसी बिल्ड मेरे को कमेंट में बताओ। एंड किसी और पीसी बिल्ड की वीडियो चाहिए, बजट में बहुत दिन से पीसी बिल्ड नहीं आई, तो वैसे मैं बजट में भी एक वीडियो प्लान कर रहा हूं, तो बाकी आप अपने थॉट्स बता देना आप किस टाइप की वीडियो चाहते हो। और बाकी तो सब्सक्राइब कर दो पहली बार आया हो तो। एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, बाय।